भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो ECS SPAIN T10 का सेमीफाइनल वन होगा, जो खेला जाएगा पाक आई केयर वर्सेस बंगाली के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी डिटेल में दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है। ये जो वीडियो है ना, ये आपको लास्ट तक वॉच करना है। आपको एक एक पॉइंट यहाँ पर इस वीडियो में क्लियर मैं करने वाला हूँ। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो देखो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे ना तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बात करें यहाँ पर मुकाबले की तो एक बज के पंद्रह मिनट पर मैच स्टार्ट होगा। मैच खेला जाएगा Montjuic Olympic ground Barcelona Spain में। पिच रिपोर्ट की बात करूँ, आर्टिफिशियल विकेट है, 120 से 150 के बीच में स्कोर बनता है। चौरानवे मैचेस कंप्लीट हो चुके हैं, चौवालीस जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, उनचास में चेज हुआ है। इसका क्या मतलब है कि टॉस का कोई यहाँ पर ज़्यादा खास इंपॉर्टेंस नहीं रहता है। पाक आई केयर की जो टीम है लास्ट के छः में से एक ही मुकाबला जीती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इनकी टीम वीक है, अच्छी टीम है इनकी। हालांकि जो बंगाली के सामने इनका मैच है ना, इनसे दो मैच हुए थे इनके लीग में और दोनों हारे थे, लेकिन ये टीम अच्छी है। मोहम्मद ईशान और आबिद महबूब ओपन करेंगे। मोहम्मद ईशान बहुत ही तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। लास्ट के चारों मैच में आप देखो 60 प्लस किए हैं, 60 not out, 93, 85, 73, बहुत तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। यहाँ से आबिद महबूब की बात करूं तो इनके नाम आप देखो तो लास्ट के जो छः मैचेस है ना, वहाँ पे नौ ओवर डाल के विकेट एक है और बल्ले से 20, 0, 0 और 13 है। तो मतलब कंट्रीब्यूशन उतना नहीं है, लेकिन इनको मौका पूरा दिया जा रहा है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। मोहम्मद मोहसिन है, इसने फाइनली लास्ट मैच में बॉलिंग करवाई थी, उससे पहले बॉलिंग नहीं करवा रहा था, सिर्फ बैटिंग कर रहा था। 25 not out, इकतालीस not out, no run, zero wicket, no run, no not out है। असद अब्बास है, इक्कीस अट्ठाईस एक नो बैटिंग चार, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। मोहम्मद आतिफ हैं, ये इनका मेन बॉलर है, प्लस बैटिंग से भी ये थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन दे सकता है। लास्ट के छः मैच में अगर आप देखोगे बारह ओवर डाल के पाँच विकेट है और बल्ले से यहाँ पर पंद्रह, जीरो, जीरो और एक नोट आउट और इक्कीस है। उमेर अहमद है, वैसे इसका मेन काम है ओपन करना, लेकिन लास्ट मैच था जो जहां पर लीग का, वहां पर इसने ओपन नहीं किया था। लेकिन आज अगर ये जो बैटिंग ऑर्डर आएगा उसमें ओपनर के रूप में मेंशन है ना, तो फिर आप इसको ज़रूर टीम में रखना क्योंकि ये ओपन कर सकता है और बॉलिंग भी करवा सकता है। लास्ट के छः मैच में दो मैच में बॉलिंग कराई है, विकेट है नहीं, बल्ले से तेरह, संतानवे not out, चौदह, जीरो, अठारह, चौबीस not out है। देखो अगर ये ओपन करेगा तो मैं इसको टीम में रखूंगा, लेकिन नंबर छः के करीब खेलेगा फिर मैं टीम में नहीं रखूंगा। खुर्रम सजाद लास्ट के छः मैच में एक ओवर डाला है, बिल्कुल भी खास रिकॉर्ड नहीं। सेमीउल्लाह को भी बिल्कुल मौका नहीं मिल रहा। अली अहमद है, मेन बॉलर है इनका, लेकिन लास्ट मैच में ही बॉलिंग मिली है। लास्ट के छः मैच में चार ओवर डाल के दो विकेट है। राजा नफीस कुछ खास मौका इनको मिलता नहीं है। हसन अली के नाम यहाँ पर लास्ट के छः मैच में ग्यारह ओवर डाल के तीन विकेट है। तो एज ऑफ now यहाँ से अभी के लिए अगर यही बैटिंग ऑर्डर रहता है ना तो मैं पिक करूंगा यहाँ से मोहम्मद ईशान को मैं टीम में रखूंगा। इनके अलावा नीचे चलूँ तो आबिद महबूब को मैं टीम में रखूंगा और मोहम्मद मोहसिन को टीम में रखूंगा, मोहम्मद आतिफ को टीम में रखूंगा, उमेर अहमद को मैं तब टीम में रखूंगा जब ये एज अ ओपनर रहेगा। अगर ये ओपन नहीं करता है तो फिर मैं इसको टीम में नहीं रखूंगा। बॉलर्स में मैं अली अहमद या फिर मोहसन अली में से कोई एक रखूंगा। अभी के लिए मैं अली अहमद के साथ जाऊँगा क्योंकि हसन अली ज़्यादातर पावर प्ले में ओवर डाल के चला जाता है। बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से अगर कोई खेल जाए, वैसे मेरे हिसाब से खेलेंगे बेंच पर से इनके प्लेयर, तो उनके स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दूंगा। जैसे कल भी चेंज हुए थे तो मैंने आपको स्ट्रेस बता दिए थे। अब इनकी तरफ से स्टार्टिंग ओवर डालते हैं मोहम्मद आतिफ और हसन अली, और डेथ में आते हैं हसन अली, यहाँ से मोहम्मद मोहम्मद मोहसिन और आबिद महबूब। सामने जो टीम है बंगाली की टीम, इनकी टीम ने भाई इनको दोनों मुकाबले हराए थे लीग फेज में, और लास्ट के छः में से एक ही मुकाबला इनकी टीम हारी है, तो फॉर्म इनका ज़्यादा तगड़ा है। फारूक अहमद और अब्दुल्ला अल ममून ओपन करेंगे। फारूक अहमद की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो देखो बॉलिंग तो इसने दो ओवर की कराई है जिसमें कोई विकेट नहीं है, लेकिन बल्ले से अगर आप देखोगे तो चौबीस है, इकतीस नोट आउट है, अस्सी है, छियासी नोट आउट है, चार है, बहुत तगड़ी फॉर्म है बंदे की। अब्दुल्ला अल ममून है, ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हैं। लास्ट के छः मैच में पाँच विकेट है और बल्ले से बयालीस, सौ नोट आउट, चौबीस, बारह, अट्ठारह, छः, मतलब बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है। जाहिद हसन है, ये सिर्फ बैटिंग कर रहे हैं और लास्ट के छः मैच से इनकी बैटिंग उतनी चल भी नहीं रही। नौ तेरह तीन चार नौ बैटिंग नौ है। ग्रैंड लीग में चाहो तो रख सकते हो क्योंकि वन डाउन ही बैटिंग करता है ज़्यादातर। हरदीप सिंह है, ये भी बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करवाते हैं। लास्ट के छः मैच में दो विकेट है और बल्ले से अठहत्तर नोट आउट, अड़तालीस जीरो, चौवालीस नोट आउट, दस और साठ है, बहुत तगड़ा फॉर्म है। फिर यहाँ पर आएंगे सोहेल जाहिद, इन्होंने लास्ट के कुछ मैच में ना बहुत अच्छी बैटिंग की है, छः तीस नौ बैटिंग छः अट्ठाईस नोट आउट, पचहत्तर नोट आउट। तो अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो आप इस प्लेयर के साथ जा सकते हो। सईदुर रहमान है, ये भी इनका एक मेन बॉलर है, लास्ट के छः मैच में दो विकेट है, बल्ले से अड़तीस नोट आउट और चालीस नोट आउट है। हुमायूं कबीर है, ये भी लगातार दो दो ओवर डाल रहे हैं, लास्ट के छः मैच में पाँच विकेट है, बारह ओवर पूरे डाले हैं। अहमदुल्ला इनके ओवर कटते हैं, लास्ट के छः मैच में चार ओवर डाल के एक विकेट है। महादी अल महमूद है, ये भी दो ओवर लगातार डालते हैं, लास्ट के छः मैच में छः विकेट है और बल्ले से चौबीस नोट आउट और दस है। तुहिन मोतलब कुछ खास रिकॉर्ड नहीं, उबैदुर रहमान को भी उतना मौका यहाँ पर नहीं मिलता है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना वो है फारूक अहमद है, अब्दुल्ला अल ममून है, हरदीप सिंह है, सोहेल जाहिद को तो मैं बैटिंग फर्स्ट में ट्राई करूंगा, सैयदुर रहमान है, हुमायूं कबीर है और महादी अल महमूद है। बाकी बेंच में जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। इनकी तरफ से स्टार्टिंग के जो ओवर्स है ना वो डालते हैं सैयदुर रहमान, हरदीप सिंह, डेथ में आते हैं महादी अल महमूद, अब्दुल्ला अल ममून और हुमायूं कबीर। एनालिसिस वाला जो पार्ट इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आई है तो भाइयों आपसे सपोर्ट के तौर पे सिर्फ एक चीज़ मांगूंगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, उससे मेरा मोटिवेशन यहाँ पर बना रहता है। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम।
नेक्स्ट स्लाइड में भाइयों आपको डेमो टीम मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले ना आपका टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखो बैटिंग ऑर्डर तो आएगा वहाँ पे, न्यू प्लेयर्स के स्टेट्स आपको मिल रहे हैं, फाइनल टीम वहाँ पर मिल रही है, तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुँच जाओगे, वहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों ही जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। तो भाइयों डेमो टीम में अभी के लिए मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है मोहम्मद ईशान, मोहम्मद मौसिम, यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से फारूक अहमद, हरदीप सिंह, अब्दुल्ला अल ममून, यहाँ से आदिब महबूब, सैदुर रहमान, और बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद आतिफ, माहिद अल महमूद, यहाँ से अली अहमद और हुमायूं कबीर को मैंने पिक किया हुआ है। कैप्टन मेरे मोहम्मद ईशान है, वॉइस कैप्टन मेरे यहाँ पर अब्दुल्ला अल ममून है। लेकिन ये फाइनल टीम बिल्कुल भी नहीं है, फाइनल टीम पूरी डिपेंड करेगी टॉस के ऊपर, और वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।